अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Mann Aangan. काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ड्रामा और सभी ऑडियंस जानना चाहती है क्या हर इसके आगे क्या होने वाला है। तो आज इसकी मुकम्मल कहानी की प्रिडिक्शन शेयर करूंगी, जो कि मैंने इसकी अपकमिंग टीज़र से और ओएसटी से इकट्ठी की है। उम्मीद करती हूँ आपको ये आइंदा आने वाली के साथ बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। अरीबा जो हमेशा से ही ये ताना खाती है कि वो बांझ है, कभी माँ नहीं बन सकती, लेकिन तभी तो वो सकलैन के हर अच्छे और बुरे में उसका साथ देती है, क्योंकि वो जानती है कि वो सकलैन को बच्चा नहीं दे सकती, तो कम अज़ कम उसके साथ जो हमदर्दी करती है उसी की वजह से सकलैन शायद उसके साथ है। लेकिन आगे चलकर हमें पता चलेगा कि ये सकलैन ही है जो उसे बच्चा पैदा करने से महरूम किए बैठा है, उसकी दवाइयों को चेंज कर देता है और उसमें इतने नुक्स पैदा कर रहा है, इतनी उसकी जिस्मानी कमज़ोरियां कर रहा है कि वो बच्चा पैदा कर ही नहीं सकती। जब तक अरीबा ये दवाइयाँ लेती रहेगी तब तक वो बच्चे की नेमत से महरूम रहेगी। माहनूर को अब फराज में दिलचस्पी पैदा होने लगी है। इतना शरीफ और अच्छा देखकर माहनूर का भी दिल उसकी तरफ से मोम हो ही गया। माहनूर उसको चाहने लगी है, लेकिन अभी माहनूर को पता ही नहीं कि ये उसे मोहब्बत हो रही है। ऐसे में फराज जो हर वक्त उसके साथ खड़ा रहता है, उसकी हर मुश्किल में भी उसका साथ देता है और ऑफिस में भी बहुत अच्छे तरीके से काम करता है, तो ऑफिस का स्टाफ भी अब इनको देखकर बातें करने लगा है कि यहाँ पर ये अपनी औरत को तो संभाल नहीं सका और अब ये इस मैम को इम्प्रेस करने चला है, जिसकी वजह से आगे चलकर बहुत सी मुश्किलात भी होंगी। रिमशा के पीछे जो लड़का आता है, आखिरकार सकलैन ने उसके बारे में सबको बता दिया और अब रिमशा माहनूर पर इल्ज़ाम लगाने लगी कि अगर आप मुझे ना कहती कि ये बात अम्मी से छुपाओ, मैंने सबको बताया होता तो आज मेरा भी कोई हमदर्द होता, आज मुझे भी कोई सच्चा कहता, आज तो मुझे सभी झूठा कह रहे हैं सिर्फ आपकी वजह से। वो माहनूर से बहुत नाराज़ हो जाती है क्योंकि सकलैन ने यहाँ पर हाला से कह दिया कि जब तक आप अपने घर की लड़कियों को नहीं संभालेंगे, बाहर के लड़के तो यही सब कुछ करते रहेंगे, आपको ही कोई एक्शन लेना पड़ेगा। अब अम्मी ने भी फैसला कर दिया कि अब ये रिमशा यूनिवर्सिटी नहीं पढ़ेगी, ये घर बैठेगी और इसका बाहर जाना आना बिल्कुल बंद। और ये सब कुछ रिमशा समझती है कि माहनूर की वजह से हुआ, तभी तो वो अब माहनूर के खिलाफ हो चुकी है। रिमशा पर होने वाला खर्चा बचाने के लिए ही तो सकलैन ने ये सब कुछ किया। अब उसने रिमशा का पत्ता तो साफ कर ही दिया, उसकी तरफ से अब कोई भी खर्चा सकलैन को करना नहीं पड़ेगा, यानी कि उसकी यूनिवर्सिटी की फ़ीस पे करनी नहीं पड़ेगी। अब आती है माहनूर की बारी। जैसा कि उसे माहनूर के ऑफिस का पता चल चुका है, इसलिए वो ऑफिस में अब चक्कर लगाया करेगा। फराज के साथ माहनूर की हमदर्दी देखकर तो उससे मौका मिल गया कि फराज के साथ ही माहनूर की शादी हो जाए, क्योंकि फराज बहुत ही लो तबके से ताल्लुक़ रखता है।
ऐसे में माहनूर हमेशा अपने घर के झमेलों में पड़ी रहेगी और यहाँ पर दुकान और बाकी घर के किराए की उसे कोई फिक्र नहीं रहेगी। इसीलिए तो वह चाहता है अब फराज की शादी माहनूर से हो जाए। उसने फराज और माहनूर के बारे में काफ़ी ज़्यादा अफवाहें भी फैला दी, जिसकी वजह से अब ऑफिस स्टाफ भी उन्हें बातें करता है और उन्हें एक दूसरे के साथ जोड़ने की जो कोशिश करता है। तो फराज को ये बात अच्छी नहीं लगी कि वो मेरी मैम है और मैं उसकी सिर्फ इज्जत करता हूँ। इसी दौरान उसकी अपने ऑफिस वालों से हाथापाई भी हो जाती है, जिसकी वजह से इस केस में मुझे लगता है कि फराज को जेल जाना भी पड़ेगा, क्योंकि मार कुटाई के सिलसिले में जेल तो जाना पड़ेगा ही। माहनूर बहुत शर्मिंदा है कि उसकी वजह से उसने जेल की हवा खाई, इसलिए बगैर किसी को बताए वो भी थाने पहुंच जाती है और फराज की बेल करवा कर उसे वापस ले आती है। फराज के दिल में माहनूर के लिए दिन ब दिन मोहब्बत बढ़ती जा रही है, इसलिए एक दिन हिम्मत करके माहनूर के लिए रिंग ले जाता है, उसे प्रपोज कर देता है। माहनूर जो कि बहुत ही डरी सहमी है इस शादी जैसे बंधन से, वो कभी भी शादी ना करने का फैसला कर चुकी है, इसलिए इसकी अंगूठी देखकर बहुत ही गुस्से में आ जाती है और कहने लगी, मैंने तुम्हें बाकी सब मर्दों से अलग समझा था, लेकिन तुम सब मर्दों के जैसे हो, इसलिए तुम में और उनमें कोई फ़र्क नहीं। वो ये कहते हुए वहाँ से चली जाती है। फराज बहुत परेशान हो जाता है कि मैंने किसी गलत ताल्लुक का तो इससे नहीं कहा, सिर्फ शादी करने का कहा था, तो इसने ऐसे रिएक्ट क्यों किया। माहनूर और फराज अब इस अंगूठी के मामले को भूलकर अपने ऑफिस के कामों में मसरूफ़ होना चाहते हैं, तभी तो वो अब नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने लगे हैं। बेशक फराज उसको पसंद करता है, लेकिन फिर भी अब उसके सामने इजहार नहीं करता। एक दिन दोनों बस स्टैंड की तरफ जो जा रहे थे तो यहाँ पर सकलैन देख लेता है। सकलैन को तो मौका मिल गया अब फिर से माहनूर को बदनाम करने का। घर आता है और हाला से कहने लगा, पास माहनूर भी खड़ी होगी और हाला से कहेगा कि माहनूर बस स्टैंड पर उसी लड़के के साथ मिली है जो लड़का इसकी वजह से जेल भी जा चुका है। तुम्हारा बॉयफ्रेंड है क्या वो? माहनूर इस बात से इनकार करती है कि वो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं, क्योंकि हम लोग सिर्फ कोलीग्स हैं। लेकिन यहाँ पर माँ बहुत ही गुस्से में आ जाती है, तुम क्या चाहती हो मैं मर जाऊँ? ऐसे नहीं मरी तो बदनामी और रुसवाई से मर जाऊँ क्या? अब माहनूर की माँ की तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब रहना शुरू हो गई है। वो माहनूर की बहुत फिक्र करती है कि पहले एक बार रुखसती से पहले ही तलाक हो चुकी और अब माहनूर फिर से किसी और के चक्कर में पड़ गई। पहले वासे ने भी इसे छोड़ दिया। ऐसे में वो माहनूर से कहने लगी, जिसके साथ चलती फिरती हो, जिसके साथ रहती हो, बहुत अच्छा है कि उससे शादी कर लो, वरना मैं तुम्हारे सदमे से ही मर जाऊंगी। माँ को कुछ हो ना जाए, इसलिए माहनूर अब फराज से शादी करने का फैसला कर लेती है, जो कि उसके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा।
अब तो सकलैन बहुत ही ज़्यादा खुश है क्योंकि अरीबा को काबू करना अब और भी ज़्यादा आसान हो गया, क्योंकि अब माहनूर की चिक चिक जो नहीं रही। माहनूर की शादी हो चुकी है, इसलिए उसने अरीबा से सारी जायदाद बातों ही बातों में अपने नाम लगवा ली। अब यही सकलैन दूसरी शादी भी करेगा और उस अपनी नई बीवी के साथ वक्त भी गुजारेगा। उसे अपने एतमाद में लेता है कि अरीबा के साथ मेरा कोई रिश्ता नहीं, उसको मैं मेडिसिन देता हूँ जिसकी वजह से वो माँ भी नहीं बन सकती। मेरा रिश्ता सिर्फ तुम्हारे साथ ही है, मैं तो सिर्फ उससे दौलत हथियाना चाहता हूँ, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। मोहब्बत तो मैं सिर्फ तुम्ही से करता हूँ। अब इसकी ये बीवी भी लालच में आ जाएगी और उसको अरीबा के साथ रहने की इजाज़त भी दे ही देगी। अरीबा की आंखें तो तब खुली जब उसने सकलैन की पॉकेट से ये टॉप्स निकाले। ये टॉप्स अरीबा के लिए नहीं तो फिर किसके लिए हैं? जब उसने सकलैन से पूछा तो सकलैन को अब इस अरीबा की भला क्या ज़रूरत, जायदाद भी अपने नाम लगवा चुका है और शादी भी कर चुका है और इसको बांझ भी बना चुका है। ऐसे में वो अरीबा को धक्के देकर घर से निकाल देता है तो कि तुम मुझ पर शक करती हो, इल्ज़ाम लगाती हो, इसलिए मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं। सारी उम्र तुम्हारे साथ रहा हूँ जबकि तुमने मुझे बच्चा भी नहीं दिया, फिर भी तुम मुझ पर शक करती हो, निकलो यहाँ से। वो तो इसको यहाँ से निकाल ही देगा। दूसरी तरफ माहनूर अपने ही घर के मसलों में उलझ कर रह गई है। वो फराज को चाहने तो लगी है लेकिन इजहार नहीं कर पाती कि पहले वासे से और आशिर से ठोकर खा चुकी है, अब अगर इससे इजहार कर दिया तो कहीं ये भी मुझे छोड़ ना दे। जो फराज इसके साथ तो बहुत अच्छा है, मेहनत करता है, इसे मोहब्बत भी जताता है और कोशिश करता है कि बहुत जल्द इसे इस पर एतबार भी हो जाए, लेकिन ये माहनूर बहुत जल्द उस पर एतबार भी करने लगेगी क्योंकि वो जानती है कि यही उसका सच्चा जीवन साथी है, क्योंकि अगर ये सच्चा ना होता तो वक्त पर ये भी भाग ही जाता। फराज के छोटे भाई को माहनूर की छोटी बहन रिमशा बहुत पसंद आ जाती है। फराज से बात करता है तो ऐसे इन दोनों का रिश्ता भी तय पा ही जाता है क्योंकि ये भी बहुत अच्छा लड़का है, कोई गलत काम नहीं करता, इसलिए रिमशा की माँ इसका रिश्ता इस लड़के के साथ कर ही देती है, जिसकी वजह से इन दोनों की लाइफ भी बहुत आसान हो जाती है और माहनूर के पास भी सच्चा जीवन साथी जो उसको हमेशा चाहता है वो मौजूद है। अब ये अरीबा जो कि बेघर होकर आ चुकी है, यहाँ पर इसको तलाक भी बहुत मुमकिन है कि मिल ही जाएगी, लेकिन दूसरी तरफ सकलैन का भी बहुत ही बुरा अंजाम होगा क्योंकि जिस बीवी के लिए उसने सारी दौलत इकट्ठी की वही उसके साथ सिंसेर नहीं, वो सिर्फ उसकी दौलत के पीछे है, जिसकी वजह से वो सकलैन को गलत दवाइयाँ देकर उससे अपनी सारी दौलत अपने नाम लगवा लेगी और ऐसे में सकलैन की एंड में हमें मौत दिखाई जाएगी या फिर वो पागल हो जाएगा, क्योंकि सारी उम्र जो दौलत उसने इकट्ठी की एक ही झटके में कैसे उससे चली गई, वो तो ये सोच कर ही पागल हो जाएगा। या फिर बहुत मुमकिन है कि रोड पर चलते हुए इसका एक्सीडेंट हो और उसकी डेथ भी हो जाए।
जो कि हाला बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। पहले बेटी घर आकर बैठ गई, फिर भांजे की डेथ हो गई, जो कि उसको अपनी जान से भी ज़्यादा प्यारा था। बहुत मुमकिन है कि हमें यहाँ पर हाला की भी डेथ दिखा दी जाएगी, जो कि इतनी सदमे बर्दाश्त नहीं कर पाई। अब माहनूर चाहती है कि अरीबा का रिश्ता भी कहीं बहुत अच्छी जगह हो जाए, ताकि अरीबा भी उनकी तरह खुश रहे। वो यहाँ पर फराज की मदद लेती है कि अच्छा सा रिश्ता ढूंढे, लेकिन यहाँ पर आशिर अरीबा का हाथ थामने को तैयार है, क्योंकि वो अपनी माजी की गलतियों का अजाला करना चाहता है। जब से उसने माहनूर को उसके ना करदा गुनाह की सज़ा दी है तो ख़ुद भी तो चैन से नहीं जी पाया। खुद भी हमेशा नीचे से नीचे ही जाता रहा। कोई भी काम उसको रास ही नहीं आया। उसे लगता है कि ये उसे खुदा की तरफ से सज़ा मिलती है, जिसका अजाला वो अरीबा से शादी करके अदा करना चाहता है। इस तरह आगे चलकर आशिर और अरीबा की शादी हो ही जाएगी। यहाँ पर सकलैन तो अपने अंजाम तक पहुँच गया, लेकिन बाकी सभी बहुत खुश हैं। अरीबा आशिर के साथ, रिमशा अपने शौहर के साथ और फराज माहनूर के साथ। फ्रेंड्स, आपको ये ड्रामा इस हैप्पी एंडिंग के साथ कैसा लगा ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। इन दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।